दोस्तों दिन चर्या की शुरुवात गुनगुना पानी से यारी शोकर के उठा मों धुल करके गुनगुना पानी येदी मिल गया लगभग 500-600 ग्राम तो ठीक है एक गिलास भी मिल गया ठीक है येदी नहीं मिला तो सामाने पानी से भी शुरुवात हो जाती है पानी की करके अगर उपलब्धता है तो मैं नीम खोजूँगा और नीम का डंठल नहीं पत्तियां अब यह पत्तियां है किसी ने दातून तोड़ा था उसमें से पत्तियां मिल गई है अब इसको ऐसे किया अब इसको करने के बाद अब इसे कुपटना है दाम दो प्रकार के हैं एक क्रिंतक है नहीं चार प्रकार के हैं क्रिंतक रदनक अगर चर्बनक और चर्बनक तो यह कुतरने वाले दाम से हुआ है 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 ऐसे हो गया इसे बगल में ले लिया हूं बात करने में दिखर नहीं है उससे हम दाथोन करेंगे दातों के सफाई करेंगे अब आपको पता ही है कि नीम एंटी आक्सिडेंट है तो मुह का दुर्गंद दातों की सफाई और पूरी तोर पर जो आयूर्बेत के मानक हैं उसके पूर्ती करते वे हम मुह और दातों की सफाई कर लेंगे तत पस्चात यदि दातों का टंठल हो या फिर जिब भी आप रखिये उसको दातों को मत तोड़िये बड़े काम का है नीम बड़े काम की है और भी तोड़ा जा सकता है इसको फार करके बना जा सकता है तो इसका एक ही पर्याप्त है दो हमने ऐसे ले लिया है एक को खागी पानी पी जाओंगा बात रहे हैं तो जितने पेट के क्रीम है इस तरह से जो धातक बेक्टिरिया है वह समाफ हो जाएंगे कि अच्छा जानतों कि अच्छा जाएंगे इसे घुमा करके भी विटर हाट ले आकर पी ओंगली से कर सकते हैं इसके इसन हुआ झाँ कर रहे हैं जाएंगे इसे आताट कि युमा एक जाहा है बात बात की जाख से एक्छा को आतासके अब दियु खाख कर लेंगा अब इसा है आपको कम लगठा है तो एक बार ओ रहाँ पर्याब कर लिए लेकिन यह पर्याप है अब रह देदा आप लोहे प्लाक्ति की जिभी हो उससे आप कर लिए जीव साथ या फिर किसी अदन खल्कू आपर लेकिन इसे इक मिश्टस का है या भूत तो पर्याबर तो इसकी घातक है एक तरह से पारी भी शोसित करता है भूग इसको तोड़ने में बहुत अजीक डिक्तत नहीं है। लेकिन इम का तोड़ने में तो डिक्तत होती है। चोकि निम बड़े काम के है। दोस्तों ऐसे ही है। अब विडियो को हम यही बंद करते हैं, और फिर जीब साफ करके, और ऐसे फ्रह सो जाते हैं। फिर आगे की दिन चर्या मैं आगे बताऊंगा कि तैसे होता है या सिखा है अमने डाक्टर कमल तावरी जी से जो भारती प्रसास्थिक सेवा के अपसर रहे हैं और भारत सरकार के सेक्रेटरी रहे हैं तो उनको मैं देखता हूँ कि ऐसे लेकर के रखते हैं अपनी बैग में और ऐसे एक लिका लेंगे और उसको धुल करके उपट करके करके इससे यदि आप बीडी पीते हैं सिग्रेट पीते हैं सुर्ती खाते हैं तबाकु खाते हैं और यह तमाम जो फस्कियां आती है आप बीडी दोस्तों इसको मैंने सहेज करके रखा है और इसे आराम ठिखा जाओंगा ऐसे इसकी चत्नी भी बनाकर के नीम की चत्नी बनाकर के आप खाते हैं इसका काढ़ा पीछेश्ते हैं अब यह की थोड़ा सा मुस्किल है इसको उबाल करके आप चाहें तो फिर स्वर दिल के विए तो दोस्तों आज के दिल इतना ही ब्रेज भूस न दूबे का साधर नमस्क्याथ